नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि अच्छे होंगे आप। तो दोस्तों आज की मैं आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप जो DU recorder, जो स्क्रीन रिकॉर्ड करने के लिए जो एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं, उसमें एक वाटरमार्क आता है, जो आप देख रहे होंगे कि इस फ़ोटो में मैंने वो वाटरमार्क आपको दिखाया हुआ है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि इस वाटरमार्क को हम कैसे हटा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए, ये है वाटरमार्क। तो इससे जब भी आप कोई वीडियो बनाते हैं तो उससे पता लग जाता है कि आपने ये वीडियो कौन सी एप्लीकेशन से बनाई है और एक अलग सा इफ़ेक्ट पड़ता है। आप चाहे टीचिंग के लिए वीडियो बना रहे हों या फिर यूट्यूब के लिए वीडियो बना रहे हों, तो ये वाटरमार्क कैसे हटाया जाएगा इसके बारे में आज की वीडियो में हम बात करेंगे। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आइए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, जिस तरीके से आप एप्लीकेशन देखते हैं अपने मोबाइल में, एप्लीकेशन खोलिए और वहाँ पर आप देखेंगे कि DU recorder के नाम से आपने ये एप्लीकेशन इंस्टॉल करी हुई है। आप इसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद ऊपर आपको एक सेटिंग बटन मिलेगा। सेटिंग बटन देखिए, सेटिंग बटन यहाँ पर मिलेगा आपको। ये यहाँ पर आप देखेंगे तो ये सेटिंग बटन है, इसको प्रेस कीजिए, इसको दबाइए और इसको दबाने के बाद इस तरीके से आपको ऑप्शन खुलेंगे। अब जब इस तरीके से ऑप्शन खुलेंगे तो इसमें और भी सेटिंग्स मिल जाती हैं आपको। इसके लिए आप दूसरी वीडियोस देख सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर बात हो रही है वाटरमार्क की, तो वाटरमार्क कैसे हटाएंगे आप इसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये आपको वाटरमार्क के लिए, ये यहाँ पर वाटरमार्क के लिए अलग से मिल जाता है। अब इस वाटरमार्क को आप जो भी वीडियो बना रहे हैं वहाँ से जो DU recorder लिखा हुआ आता है, वाटरमार्क आता है, उसको हटाने के लिए इस पर ओके कीजिए। और देखिए दोस्तों, यहाँ पर जब यहाँ पर आप ओके करेंगे तो देखिए ये कलर चेंज हो गया है और ये वापस उसी कलर में आ गया है। अब देखिए इसको ओके करेंगे मतलब कलरफुल हो गया है, इसका मतलब ये है कि वाटरमार्क अब आएगा। देखिए पीछे अनेबल लिखा हुआ आ गया है और इसको वापस ऑफ कर देंगे तो देखिए इसके नीचे यहाँ डिसेबल लिखा हुआ आ गया है। तो अगर आप वाटरमार्क चाहते हैं तो इसको अनेबल रखिए और अगर वाटरमार्क नहीं चाहते हैं तो इसको डिसेबल रखिए। उसके साथ साथ दोस्तों ये आप देख रहे होंगे कि ये टाइमर और भी आइकन यहाँ पर आ रहे हैं। अगर आप इनको हटाना चाहते हैं तो देखिए दोस्तों यहाँ ड्रैग करके इनको देख सकते हैं। इसको हटाने के लिए हमारे पास एक ऑप्शन है, hide the recording button on home screen.
ये देखिए दोस्तों, hide the recording button on home screen. इसको आप जब ओके करेंगे तो ये बटन यहाँ से हट जाएंगे और यहाँ इसको बंद कर देंगे तो वापस ये बटन इसी तरीके से आ जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर स्क्रीन पर जो बटन दिए हैं इनको आप हटा सकते हैं। उसके साथ साथ इसी तरीके से दोस्तों जैसा मैंने बताया, आप Watermark अपनी जो भी आप स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहे हैं, जो भी वीडियो बनाना चाहते हैं, वहाँ से Watermark हटा सकते हैं ताकि एक अलग सा जो इफ़ेक्ट पड़ता है वीडियो पे वो ना पड़े और आपकी वीडियो जो Screen Recorder के द्वारा बनाई गई है ज़्यादा इफ़ेक्टिव लगे। तो दोस्तों ये हंड्रेड परसेंट वर्क करता है, ये किसी भी प्रकार से फेक नहीं है और ना ही कोई दिखाने के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, ये Technical टिप आपको पसंद आई होगी। तो दोस्तों मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में घंटी का बेल आइकन भी दबा दें। धन्यवाद।